तो हेलो गाइस केसा आप सभी लोग स्वागते कोर नियू गेम प्लै में और आज हम लोग दुबारा से खेलने जा रहे है टाइट नाइट ये एक नया सर्वाइवल गेम है गाइस और मैं बता दो आप सभी को कि अभी अभी कुछ दिन पहले ही लॉंच हुआ है तो काफी भा लोड कर लिया है अब अभी मैं अपना केरेक्टर सेट कर रहा हूं फिर उसके बाद नाम करन हो जाएगा अपने नाम का ठीक है तो कैसा सही रहेगा यार केरेक्टर एक बार देखते हैं पहले वैसे मैं पहले ही बता दू आप सभी को यह सर्वाइवल गेम है ठीक है तो इस गेम उससे मिलता जुलता आपको लगेगा चलो तो केरेक्टर मेंने सेट कर लिया है लड़की वाला जो केरेक्टर है इस गेम में वह थोड़ा से मुझे जादा सही नहीं लगा इसलिए लड़के वाला ही रहने देते हैं और मैं यहां पे अपनी आईडी का नाम कर देता हैं बट हमें टूटोरियल समझने की जरूरत नहीं हम कुद ही प्रो प्लेयर है वेसे नया गेह मैं तो इसमें प्रो नहीं है अभी तक सब कुछ सीखना पड़े तो इसलिए यह जो मतलब टूटोरियल है इसको मैं हटा देता हूं ओके तो सारा टूटोरियल मेंने थोड़ा गेंबी का तो वह रिसोर्स जब तक डाउनलोड नहीं होगा तब तक टूटोरियल चलता रहेगा तो मैंने तो मतलब डाउनलोड होने के लिए मैप और रिसोर्स लगा दिया था तो वह अब हो चुका है तो इसलिए मैं रियल वर्ल्ड में उतर चुका हूं खेलने के लिए मतलब इसका सीधा सीधा मतलब यही है कि आप लोग अगर गेम डाउनलोड करोगे तो आप लोग मतलब जो टुटोरियल है वही आप लोगों के सामने चलता रहेगा और वो काफी ज़ादा जबरदस्त लगेगा टुटोरियल ठीक है लेकिन मेप और रिसोर्स यह आलग से डाउनलोड करना पड़ेगा आपको भहिया ठीक है 2000MB का मैंने बता दिया है और मेप का जो डाउनलोड है वो आलग से है तो आप लोग कर लेना अगर आप लोग यह गेम डाउनलोड करो तो फिलाल अभी मुझे गेम को थोड़ा सा समझने तो गाईस मैं अभी शायद मुझे लग रहा है कि यह कोई एक जगा है जहां पर थोड़ी बहुत हमें लूट मिल सकती है बट अभी मैं उधर नहीं जा रहा हूँ ठीक है क्योंकि अगर उधर गया तो उधर जोंबी है यार गाईस मैं आपको अभी बाद में जाके दिखाऊंगा यार मुझे कुछ वेपन्स बनाने पड़ेंगे उसके बाद में ही जा सकते हम लोग यह कोई मतलब यह मानलो की सुपर मार्केट या गैस इस्टेशन जैसी ही कोई जगा है ओके यहां पर कुछ लिखा हुआ भी है और वहां पर जोंबी भी दिखाई दे रहे है तो भाईया पहले इधर देखो एक में बात बतादू कि जो पानी का कलर है वो काफी ज़्यादा शांदार है काफी ज़्यादा जबर्दस्त इस गेम की ग्राफिक्स काफी ज़्यादा बढ़िया लगी मुझे और अगर देख जाए तो इस गेम में अगर इंटरनेट आपका थोड़ा से सही भी नहीं चल रहा तो भी गेम बढ़िया चलता रहेगा तो मतलब हर एक चीज़ पर दिखान दिया गया है इस गेम में बग है मुझे लेकिन मुझे लग रहा नहीं है कि इस गेम में बग मिलेगा क्योंकि हर चीज बिल्कुल परफेक्ट तरीके से वर्क कर रही है इस गेम में शुरुआत में पता चल जाता है खेलने से कि गेम कैसा है तो मुझे बढ़िया लग रहा है गेम भाई अभी तो और मैं ट्री कट कर रहा हूं अपने हाथों से पंच मार मार के ओके तो यह ट्री कट हो चुका है और मैं एक यह बनाने वाला हूं बास्केट बॉल इसका पूरा नाम तो बास्केट बॉल बैट है ओके चलो यह क्या है मैटर कलेक्टर ऐसे कुछ नाम है उसका उससे शायद मुझे लगता है कि iron वाइरन यह सब कुछ कट होगी वुड भी हो सकती है अभी तक पता नहीं यार कुछ भी ओके गेम टाइम टाइम पर हमें काफी कुछ समझा भी रहा है कि बैंड़ा यह यह से लगाना है कि लेकिन भाईया मेरे यह समझ भी समझ भी आता है जब तक मैं खुझ कु कुछ भी मुझे ओके भाईया तो अभी देखो यहां पर अपना बेग है यह और बेग में यह बैंडेज मैंने बनाई थी मेंडेज को एक बार लगा लेता है क्योंकि मेरी जो हैल्थ है यह लगवग 75% थी अब बढ़ चुकी है तो इस गेम में शायद दो हैल्थ है एक खा भी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अपने पास में डंडा चुका है डंडा से ठुकाई करूंगा मैं जोंबी की आ जाओ रहे वैसे जोंबी कितने खतरनाक है मुझे बाद में पता चुलेगा और तुरी घुराय यह तो जोरदार एक को तो किल कर दिया मैंने लेकिन अब द जाएंगे तो फाइट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा तो अभी मैं दुबारा एक अलग जगा पर रिस्पॉन हो चुका हूं और यहां पर भाई थोड़ा बहुत रिसॉर्स में कलेक्ट कर रहा हूं गेम अभी इदर की साइड में जाने के लिए बता रहा है मुझ लेकिन अभी देख अपनी जो एच पी है वो काफी काम है तो मैं मतलब अपनी हेल्थ बढ़ा लेता हूं यह क्या है भाई यह अपना बेस था क्या गेम टाइम टाइम पर हमें काफी कुछ दिखा रहा है ओ बाई साब हमें बना बनाया घर दिया है गेम ने आई तिंक मुझ यह लग रहा है कि यह घर मेरा ही होगा बाकि अभी देखते हैं यह टूटा हुआ है घर मेरा यहां पर डॉर है इस पर लोक नहीं है और मैं अभी अंदर आ चुका हूं घर के भाई यह तो अपने घर है लेकिन भाई पहले इसको पेक करना पड़ेगा वरना कोई बंदा आ तो वो मुझे ठोक ठाक के निकल जाएगा है यह तो एक बात है यहां पर एक श्टोरेज भी लगा हुआ है इसमें थोड़ी बहुत कुछ लूट पड़ी हुई है कि यह मैंने ले लिए आयरन और था एक तो और एक नाम में ठीक से देख नहीं पाया अभी इस गेम में काफी कुछ चीजों के नाम थोड़ेसे डिफिकल्ट है पढ़ने के इसाब से तो इसलिए कुछ चीजों के अगर मैं नाम ना बोलू तो आप लोग समझ जाना ठीक है पिर दीर दीर तो खेलते खेलते नाम याद होई जाते हैं यहां पर मैंने ट्राइंगल फाउंडेशन लगा दिया है और अब लगानी है वाल वाल का एक मिनट में सिस्टम देख लूए देखो मैं भी नया हूँ ना प्रो तोड़ी हूं मैं यार वैसे शुरुआत में प्रो बोल दिया अपने आपको लेकिन मैं हूँ नहीं तो यह मैंने लगा दी वाल और यह लगा दी मैने स्मार्ट कोर स्मार्ट कोर ओके यह अपने बेस को मतलब एक तरह से जिन्दा रखेगी गिरने नहीं देगी कि चलो भाई इसको रहने देते हैं इसा ही इसमें पूरे बेस का वह आ रहा है एक तरह से बिल्यूप्रिंट यह देख लो अपना बेस है बीच में कि अगया चलो तो काईस अभी मैं बाहर निकल के आ गया हूँ और अभी में काफी कुछ सीखूंगा वैसे गेम तो यही बता कि भाई अभी आपको घर के अंदर ही जाना है घर के अंदर कुछ ना कुछ अपना मिशन बाकी है और वो मैं भाई समझ नहीं पा रहा हूं यार पता नहीं क्या मिशन होगा पीछे की साइड में फरनस लगा हुआ है उसमें हम कुछ भी मैल्ट कर सकते हैं मतलब गेम वालों न पे हमें रिसोर्स मिलेंगे डूंडेंगे तो ठीक है तो घर से बाहर आने पर थोड़ा से दूर जाने पर मुझे यह कुछ इस्टोन नाम का दिखाई दिया है माइनिंग करने के लिए बट यार यह जो अपना बास्केटबॉल बैट है उससे तो यह कट नहीं हुआ है लेक में कोई व्याज़ों होता वो में बनालूंगा कि ऐने मå महीं दिखाई नहीं दे रहा हुए आपलों सोचो बना लो तो वह नहीं दिखाई दे रहा है मुझे क्राफ्ट में उकर प्रत्री इसमों क्या हुआ हैंसी जादा अलग अलग कैं हम लोग सब कर सकते हैं 만rant थोठा से तो यहां पर कुछ न कुछ मिशन अभी तक मेरा बाकी है इसलिए घर के अंदर आने के लिए बॉल रहा है यहां पर मैंने लकडी डाल दी और यह कैसे बनेगा यार मेंटर कलेक्टर इसके लिए भी जो आइटम चाहिए वो अपने पास नहीं है शायद ओके अपना फर्नस इस्टार्ट हो गया पता नहीं मुझे गेम वालों ने क्या दिया था आइरन ओर ऐसे कुछ है न तो उसको मैंने फर्नस में लगा दिया है यह अपना सोफा है इस पे हम लोग बेट सकते हैं चलो ठीक है अपना फर्नस चल रहा है वैसे तो यह क्या मिला हमें आइरन क्यूब मिला है आइरन ओर से तो आइरन ओर भी होता होगा शायद माइनिंग करने में वैसे मुझे दिखा ही नहीं दिया है अभी तक लेकिन मैं गुहमा भी कहा हूँ अभी जादा मेप में यार अभी मैं जादा दूर गया ही नहीं हूँ यह प्लांट फाइवर मिल चुका है गाईस हमें ओके अलग-अलग आइटा में काफी सारे यहाँ पे यह ट्री आ गया है जिस जगह में स्पॉन हुआ हूँ नहीं इस जगह ट्री काफी कम है तो यह है मेटर कलेक्टर है ना और मैंने इसको बना लिया है गाईस और अब इससे हम लोग स्टोन कट करके देखते हैं यह मतलब जो क्राफ्टिंग टेबल होती है उसके बिना ही बन गया रास्ते में ही चलो तो इससे भी स्टोन कट हो रहा है तो मतलब असल में यही होता होगा सब कुछ कट करने के लिए स्टोन एक्स तो दिया नहीं है गेम वालोंने तो इससे ही कट करेंगे वुड श्टोन और और भी जो कुछ मिलेगा मैंने सुना इस गेम में सलफर भी होती है तो मसलब रेड वेड भी होती होगी शायद वह आगे जाके पता चलेगा अभी थोड़ा बहुत गेम को हम लोग सीख ले तो इस मेप में यार गाईस आप लोगों को इस्टोन तो काफी ज़्यादा देखने को मिल जाएगा मैं जरा सा आगे बढ़ा हूं और फिर से मुझे एक और इस्टोन दिखाई दे गया है तो मैं स्टोन कट कर रहा हूं और वैसे में बाद बता दू इस वह दिखाई नहीं देता है कि वहाँ पड़ा हुआ है ठीक है वालब अंदा जैसे पत्थर के पास जाओ और फिर उसके बाद उसको देखो अगर वह सच में इस्टोन है तो उसे कट करो वैसे मैं तो किसी भी पत्थर के पास जा रहा हूं वह इस्टोन ही रहता है ठीक है यह भी एक बात हो रही है लेकिन शायद जब हम सब कुछ समझ जाएंगे जैसे अभी गेम समझा रहा है तो यह सब कुछ जब खत्म हो जाएगा फिर शायद इस टोन पे और जो भी माइन करने का आइटम होगा उन पर दिखाया जाएगा कि यह यह आयरन है यह सल्फर है ऐसे फिर होगा शायद बाद में चलो तो अभी मैं घर के अंधर आ गया हूँ यार और घर के अंधर आने के बाद में यहाँ पहे अपना फरनस देखते ही फरनस चल रहा है अभी तक अपना तो गाइस जो इस्टोन में कट करके लेकर आया था ना म वैसे कई जगा यह आर पार दिखा रही है वाल बाहर की साइड में और कई जगा मतलब लखड़ी किसी दिखाई दे रही है पता नहीं क्या सिस्टम है यह कोई इसकिन इसकिन तो लगी भी नहीं है यह भी हो सकता है कि इसकिन हो देखो मैं अपग्रेड गर दिया हूँ यहां तक मैंने किया था और अब यहां पे फिर से अपग्रेड कर दिया मैंने तो क्या लगातार इसे स्टोन से अपग्रेड करते करते इस वाल की ह Memphis ज़़ Practice यार गाइस ओके अब नहीं होगा यार गाइस अभी तक यह अपग्रेड का सिस्टम मुझे जाता समझ में नहीं आया है बस मैंने ऐसे अंदाजे से करके देखा था तो वह हुआ तो सरी अपग्रेड तो गाइस गेम मुझे क्या समझाना चाह रहा था यहां पे एक मिशन आ र गाना है और मैं उसको यह समझ रहा था कि एक सिल्पिंग बेग बनाओ तो मेरे पास में फाइवर नहीं था इसलिए मैं बनाने ही पार रहा था सिल्पिंग बेग इतनी देर से मन में यही बाते चल रही थी और अंत में जाके अब यह मिशन मुझे समझ में आया है तो अब गेम यह बता रहा हो कि यहां पे आ आओ यह जो市्टोरेज बॉकस वायं इसमें यह 3 मिशन बता रखए है ठीक है एक थीथा इसको आपन करो और मिनद्रों को और यह मौह दाना है तो दूसरा मेसिन नहीं डालना है और फिर निकाल लेना है या रख देना है मूह मेरे मर जी थी लैकि मेरे पास मा आ under Pela था लेकिन मैंने फर्णास में डाल दिया अब में मैंने मतलब बाहर जाके मैंने काफी जादा सब कुछ माइन किया अभी जाके मुझे आर्न और नहीं मिला तो मैं ने अभी यहां से फर्णास में से को और अब इसमें रखके देखते है चलो तो ये वाला mission भी हो गया ठीक है ये वाला हो गया ना तो भाई ये इस से अगला mission जो last mission बता रहा है game वो बता रहा है कि हमें एक मतलब जो ये material कट होता है जो भी mine का item कट होता है वो हमें फिर से बनाना पड़ेगा वैसे मैंने कुछ इसको बनाने में जल्द बाजी कर दी matter collector को ये अब बनाना है हमें ठीक है मैंने पहले से एक extra बना लिया था लेकिन game अपने हिसाब से मुझे mission बता रहा है और game की हिसाब से ही अगर हम लोग कहलेंगे तो हमें समझ में आएगा ठीक है तो मैंने एक और दूसरा ये matter collector बना लिया है और अब इसको equip करना है ओके कर लिया अब इससे भाई हमें tree कट करना है stone कट करना है तो ये दोनों mission में कर लेता हूँ जल्दी से ठीक है ये रहा भाई pass की pass में stone तो इसको कट कर लेते हैं पहले और दोनों हमें चाहिए 500-500 ठीक है मतलब stone भी 500 चाहिए और wood भी हमें कट करनी है 500 तो मुझे पेले ही ये बात तो थोड़ी थोड़ी पता चल गई थी कि यहाँ पर stone X नहीं है तो मतलब ये जो matter collector है इससे ही मैं wood, sulfur और stone ये कट करूँगा वैसे मुझे iron अभी तक कहीं पे दिखाई नहीं दिये गा इस iron क्या कम रहती है कि इस map में अभी तक कुछ जानकरी नहीं है देखि थोड़ा और मैं survive करके देखूँगा वैसे अभी मैं काफी दूर दूर तक जाके आया था तो मुझे metal कुछ ऐसा मिला था यार माइन करने के लिए लेकिन iron नहीं मिला पता नहीं iron क्या में मिलता है देखना पड़ेगा या हमें दीरे दीरे करके इस समझ में आएगा चलो तो आज आज में तो हम लोग ये mission कंप्लीट कर लेते हैं और पिर उसके बाद में बाखी mission बाद में करेंगे ठीक है तो अभी बस wood कट करनी है मुझे क्योंकि stone कट हो चुका है तो ये सामने की साइड में आप लोग पानी के अंदर देख सकते हैं एक tree है तो इसको कट करते ही अपना ये wood वाला mission भी हो जाएगा हो जाएगा क्या होई गया पेले ही ठीक है तो ये सब कुछ complete है अब ये बता रहा है कि आपका base जहां जहां से टूटा हुआ था उसको आप दुबारा सही करो मतलब ठीक है तो मैंने ये काम वैसे तो पेले ही कर दिया था और यहां पे मैंने वाल लगा दी foundation लगा दिया अब ये बता रहा है कि floor लगाओ तो floor का मतलब ceiling होता होगा एक तो इस game में क्या है कि नाम आ लगे ना तो इसलिए मैं थोड़ा सा mission मतलब समझ नहीं पा रहा हूँ जल्दी ठीक है क्योंकि हर इस चीज का नाम आ लगे लेकिन यहां पे हमें यह वाला फ्लोर लगाना है चलो तो यह लगा दिया यह अपने mission हो चुके है तीनों के तीनों अब मैं काम करूंगा कि इसको मैं तोड़ दूँगा क्योंकि यह एक्स्ट्रा से बाहर बनाए यह आ गया यहां पे demolish का option इसको तोड़ दिया और इसको भी तोड़ दिया चलो तो इतना काम अपने complete हो चुका है अब देखो अपने घर में furnace लगा हुआ है तो मैं कुछ भी melt कर सकता हूं तो आगी की बाते हम लोग अगले episode में समझेंगे तो बस यह गाइस आज के लिए इतना है अगर आज क new page का link आपको हमारे video के description में मिल जाएगा तो हम मिलेंगे एक और new gameplay में तब तक के लिए बाई